एक प्ता यहां पर लग जाएगा कि आलेक्रोंटि क्यों होती है कि यह क्यों कि थेक्रिक्रोंबिशन से हैं कि आपको यहां पर अचुन से पिलियर हो जाए अब निकार देंगे जब रटने के जब्रत ना करणा तो बहतानको इंठी कितने एक तुस नुट्रम निकारे इसके क्यों भी उता है अब आप देना से संद लेज़े कि अब बाएत्व पोस्ता है ऐसे किसे केते हैं तो बाहेत्तं पोस्तों जो होता है कि अधियुद्ण तो इसके साथ में जूबेगा तो इसकी संचक्ता कितनी होगी दो परवन के साथ में जूबेगा परवन के साथ में जूबेगा तो इसकी संचक्ता करने के लिए परवन अपने पाहत्तकोस में आठ इलेक्ट्रोन काप्त करने के लिए जितने इलेक्ट्रोन त्यागता है या ग्रेण करता है बोस की क्या करता है जितने इलेक्ट्रोन त्यागता या ग्रेण करता है बाहत्तम बोस में जितने इलेक्ट्रोन है बोस की संचक्ता करता है भी कैके प्रमाण। अपना स्थक उसक्तभा हसी के लिए जितन इलएक्ट्रोन त्यागता और उन्हें उन्हें दूटमार को आपके ये समझ में आगया कि परमाणु कभी रैसले क्वी खर्मी करेंग से। कि सीने इलेक्ट्रोन आ रहे िधोशी को जागता कि अपना अस्तर पूरा करने के लिए तोड़ा उपर लेक्ट्रों आपर कि बारेतां बोस्तों पर दो एक्ट्रों है तो मेंने क्या आता है वारेतां को उसमें बोने कितने चाहिए इसके पास में क्या सिच्वेसं बढ़िया वाइस सिच्वेसं यह है कि या विए यह दो इलेक्ट्रों देगा तो यह फिनीस हो जाएगा तो इसनिक इतने इलेक्ट्रों आगे पाटोगे तो बताओ यह देगा या दो देगा तो छेल देना आजान है तो सिंपल सांसर है कि सर्थ दो देना आजान है जो देना तो इसकी तो इसल Seymu तो मेगन एक्तियम यहां पर कितने एलेक्ट्रोन क्या वेगा ? फ्याटव क्या साथ आप आपके समझ में आगया होगा कि मेगनेस्यम पर mg2% ही क्यों आपको से पूछा जाता है एल्एक्तियम पर कितना दरस आएगा ? आपको अभी तक हमाइन लास के रट देचाए कुछ रटना चुलिया आपके अपने तरग तरग से पालना सेखिए कि एसे अपस लिखन को सीखी कि कैसे आया शोन है लात जिले कुछ अब झेला हीन जिसा होता है, आप झूक होता है कि ए एक नहीं वखरना तो हमोने ऐसा तो कि नहीं सकती है कि जिसके तीन वबना है। क्यों यहां पर अपिशन प्रकॉत कि तो क्या करने हैं? पॉइ आपको बता है तो तो यह स्पर धी और लिक जो तो आपने तो इस पूंते हैं तो पताइए अब क्या किया जाएगा बाहतम कोस में कितने इलेक्ट्रोन हो गया है तो अब क्या होगा है तीन इलेक्ट्रोन को यह त्याग देगा तो यहां पर किना चाहर जाएगा यहां फाना सब्सक्राइए तो इसतरकार से धर्दियों आपको इलेक्ट्रोनिक विन्यास लिखना आना चाहिए और जैसे लिफिक्रोनिक विन्यास लिखना आपको आजाएगा तो आपको यह भी पताब हो जाएगा कि परमानु तब्धनायन बनाएगा कितना उसके उपर प्लस जाज आएगा, कितना माइनस आएगा, क्यों आएगा, ये सारी बाते किलियर हो जाएगी, तो आपके ये जो केमेस्ट्री के चेक्टर हैं, जितने भी पहुती जीवे में समझ में आएगे, ठीक है ना, इन बेसिक चीजों को, बेसिक पॉइंट्स को क क्लियर करने के बस चाहती ही मैं आपको इस लेसंस से जोगाएगा, ठीक है, ठीक्यों, जैएगी